हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कशन करते हैं कि पीएलसी मॉड्यूल कितने टाइप के होते हैं और कैसे हम उसका इनपुट और आउटपुट को डिफाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारे पास जो पीएलसी मॉड्यूल है ये PLC मॉड्यूल डेल्टा पीएलसी का है, है ना। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये डेल्टा पीएलसी का कौन सा मॉडल नंबर है। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे D B P one four S S two. तो जब भी कभी आप पीएलसी देखेंगे तो उसका एक मॉडल नंबर रहेगा। तो ये डेल्टा पीएलसी का मॉडल है और इस मॉडल जो है इसका नंबर क्या है, D B P one four S S two model है। अब देखिए इस मॉडल का यदि मैं पूरा डिटेल देखना चाहूँ तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि model D B P one four S S two double one T. T मतलब that means यहाँ पे टी जो डिनोट कर रहा है वो टी आपका ट्रांजिस्टराइज टाइप की पीएलसी को डिनोट कर रहा है। यदि यहाँ पे आर मेंशन होता तो that means ये रिले टाइप की पीएलसी होती, तब यहाँ पे जो है सिंपल रिले टाइप के ऑपरेशन ये पीएलसी परफॉर्म करती। ट्रांजिस्टराइज पीएलसी है तो that means इसका हम यूज़ यूटिलाइजेशन ज़्यादा कर सकते हैं। That means इसका यूज़ हम कर सकते हैं किसी मोटर को ऑपरेट करने के लिए और स्विचिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए। अब देखिए यहाँ पे आप देखेंगे पावर इनपुट, तो इसके लिए पावर इनपुट कितनी रिक्वायरमेंट होती है। पावर इनपुट इसके लिए चौबीस वोल्ट वन पॉइंट फाइव what इसमें रिक्वायरमेंट होती है। आउटपुट मॉड्यूल यहाँ पे आप देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर और थर्टी वोल्ट डीसी इसमें आउटपुट लिखा हुआ है। तो that means output voltage कितना जाता है और कितना एम्पियर इसमें आउटपुट मिलता है वो इसमें आउटपुट की रेटिंग लिखी हुई है। देखिए यहाँ पे डेल्टा पीएलसी का लोगो लगा हुआ है, यहाँ पे क्लियर कट उसका पूरा मॉडल नंबर और सीरीज नंबर लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सटेंशन पोर्ट। यदि मान लीजिए हमको इनपुट और आउटपुट एक्स्ट्रा रिक्वायर्ड हो रहे हैं, मतलब हमको इनपुट और आउटपुट की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, तब हम यहाँ पे एक्सटेंशन पोर्ट को निकाल के इसको एक्सटेंशन को कनेक्ट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इनपुट और आउटपुट को कनेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो हमारी पीएलसी आप देख पा रहे होंगे, पीएलसी का मॉडल नंबर मेंशन है। यहाँ पे हम कम्युनिकेशन पोर्ट कनेक्ट करते हैं तो हमारे पास जो लैपटॉप से कम्युनिकेशन के लिए केबल रहती है उसको यहाँ पे डिन जो कनेक्टर होता है इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप जो देखेंगे वाई जीरो से लेके वाई फाइव तक और यहाँ पे आप देखेंगे एक्स जीरो से लेके एक्स सेवन तक। तो ये जो सीरीज़ है एक्स जीरो से लेके एक्स सेवन तक, that means eight जो होते होते हैं इसमें एट इनपुट होते हैं और वाई जीरो से लेके वाई फाइव तक that means इसमें छः जो होते हैं ये आउटपुट होते हैं। जब कभी मुझे इनपुट का यूज़ करना होगा तो एक्स जीरो से X seven S S two series के लिए हम लोग यूज़ करेंगे। यदि मुझे आउटपुट को यूज़ करना है तो वाई जीरो से लेके वाई फाइव हम लोग आउटपुट का यूज़ करेंगे।
अब देखिए यहाँ पे आप जो टॉप पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है पावर, रन और लिखा हुआ है एरर। यदि हम पीएलसी को ऑपरेट करने के लिए पावर देते हैं चौबीस वोल्ट, तो ये पावर की जो एलईडी होती है ब्लिंक करने लगती है। रन, यदि पीएलसी को हम रनिंग मोड में रखे हुए हैं, किसी आउटपुट ऑपरेशन को परफॉर्म करना है, तब ये रन की एलईडी यहाँ पे ब्लिंक होती है। यहाँ पे आप देखेंगे एरर, यदि मान लीजिए हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन में या सॉफ्टवेयर में किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पे एरर की जो रेड कलर की एलईडी होती है यहाँ पे ये मेंशन होने लगती है। यदि हम पीएलसी में नॉर्मली कोई ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं और हम परफॉर्म करके उसके आउटपुट को देखना चाहते हैं, तब पीएलसी को हम यहाँ पे रन मोड में रखते हैं। ये यहाँ पे रन मोड में मैंने इसको रखा हुआ है। यदि पीएलसी को मैं लगाया हुआ हूँ बट मैं आउटपुट को नहीं देखना चाहता, तब मैं इसको स्टॉप मोड में यूज़ करूँगा। अब देखिए यहाँ पे जो पीएलसी है इस तरीके से ये कनेक्टेड होती है। इसका एक बॉक्स होता है, इसके अंदर इसका जो प्रॉपरली सीपीयू होता है। ये जो पीएलसी है, इस पीएलसी को यदि मान लीजिए मुझे एचएमआई से कनेक्ट करना है तो यहाँ पे R S four eighty four pin connector होता है। यहाँ पे हम एचएमआई का प्लस और माइनस जो होता है ये हम कनेक्ट करके उसको एचएमआई को इंटरफेस करा सकते हैं। ये जो आप पिन देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो आप देखेंगे ट्वेंटी फोर ज़ीरो और लिखा हुआ है ग्राउंड, तो ट्वेंटी फोर that means यहाँ पे हम सप्लाई के लिए twenty four volt S M P S D C देंगे और जो जीरो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हम ग्राउंड देंगे। इस तरीके से हम अपनी पीएलसी को किसी भी कंट्रोल पैनल में यूटिलाइज कर सकते हैं। यदि आप कंट्रोल पैनल में लगा रहे हैं तो हमारे पास जो स्ट्रिप होती है इसको हम इस तरीके से आगे स्क्रॉल इसको खींच करके हम यहाँ कंट्रोल पैनल की जो पट्टी होती है उस पर यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो पीएलसी का जो फ्रंट व्यू होता है इस तरीके से कनेक्टेड होता है। यहाँ पे हम प्रॉपरली इनपुट की वायरिंग करते हैं, यहाँ पे हम प्रॉपरली आउटपुट की वायरिंग करते हैं। जब भी आप वायरिंग करें तो ये देखें कि वायरिंग जो है प्रॉपरली इन होल्स के अंदर प्रॉपरली जाना चाहिए और जो कनेक्शन है वो कनेक्शन प्रॉपरली होना चाहिए ताकि यहाँ पे एरर ना हो। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है टी, टी that means ये ट्रांजिस्टराइज टाइप की पीएलसी है। जब भी आप इसको कनेक्ट करें और यूज़ करें तो आप देखें कि ये किस टाइप की पीएलसी है। तो बेसिकली ये जो पीएलसी है ये एक ट्रांजिस्टर टाइप की पीएलसी है। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आगे के टेक्निकल और Technology से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप बने रहें। Thank you and good wishes.